नमस्कार दोस्तों, RAONE Stock Market में आप सभी का स्वागत है। तो इस वीडियो में हम बात करने वाले यहाँ पे एक छोटे से पेनी स्टॉक के बारे में जो दे रहा है यहाँ पे बोनस। तो पेनी स्टॉक मतलब होता क्या है, यहाँ पे जो स्टॉक की प्राइस रहती है यहाँ पे बिलो टेन रुपीज़ रहते हैं। तो यहाँ पे इंडियन स्टॉक मार्केट को ऐसे स्टॉक को पेनी स्टॉक कहा जाता है। तो ऐसी कौन सी कंपनी है जो दे रही है यहाँ पे बोनस, तो वीडियो में देखने वाले बोनस का रेशियो क्या है, रिकॉर्ड डेट भी कंपनी ने सेट किया है, रिकॉर्ड डेट क्या है वो देखेंगे, रिस्क क्या है, रिवॉर्ड क्या है, कंपनी की बैलेंस शीट, कंपनी का बिजनेस क्या है, वो पूरा एनालिसिस करने वाले। तो लेकिन वीडियो के स्टार्ट में डिस्क्लेमर, जो भी स्टॉक ले रहे यहाँ पे खुद का स्टडी जरूर कीजिए, डायरेक्ट किसी के वीडियो को ब्लाइंडली फॉलो मत कीजिए। तो कभी भी आप लोग स्टॉक मार्केट में आते हैं तो सबसे पहले चेक कीजिए कंपनी का बिजनेस क्या है, क्योंकि स्टॉक मार्केट में कंपनी के बिजनेस के ऊपर बहुत सारा डिपेंड रहता है। तो हम लोग यहाँ पे बात करने वाले हैं Integra Essentia Ltd स्टॉक का प्राइस है सिर्फ नौ रुपये के आसपास, और अब तक के जो रिटर्न दे कंपनी ने बहुत ही अच्छे रिटर्न दे, लगभग यहाँ पे ट्वेंटी परसेंट के रिटर्न दे आज के दिन सिर्फ। यहाँ पे बहुत बड़ा अपर सर्किट लगा है आज के दिन। अब तक के रिटर्न चेक कर सकते हैं, लगभग साढ़े चार सौ परसेंट के आसपास रिटर्न दे यहाँ पे कंपनी ने। तो यहाँ पे स्टॉक बहुत ही शानदार भाग रहा है पिछले एक दो साल से। ये तो हो गया स्टॉक के बारे में। तो जैसे कि यहाँ पे अब देख लेते हैं कंपनी का बिजनेस क्या है, क्योंकि स्टॉक मार्केट में सब कुछ जो चलता है कंपनी के बिजनेस के ऊपर। अगर कंपनी का बिजनेस अच्छा रहेगा, फ्यूचर ओरिएंटेड रहेगा, तो hundred and one percent stock market में ऐसे स्टॉक मल्टी बैगर रिटर्न देते हैं आने वाले समय में। तो कंपनी का बिजनेस डाइवर्सिफाइड बिजनेस है। जैसे कि एक जो पहला बिजनेस है एग्रो प्रोडक्ट्स में कंपनी काम करते हैं, ऑर्गेनिक एग्रो प्रोडक्ट्स जैसे कि कॉफ़ी, टी, राइस, शुगर, इन प्रोडक्ट्स को यहाँ पे बेचने का, बनाने का कंपनी काम करते हैं। तो बिजनेस तो बहुत ही अच्छा है। और एक इनका डाइवर्सिफाइड बिजनेस है वो है यहाँ पे टेक्सटाइल में। तो जैसे कि इनके अलग-अलग ब्रांड है, जैसे कि बहुत सारे ब्रांड रहते हैं टेक्सटाइल में, कुछ जो कंपनी रहते हैं यहाँ पे हॉस्पिटल के लिए जो भी टेक्सटाइल जो कपड़ा रहता है इसको प्रोवाइड करने का काम करते हैं, होटल्स के लिए, हॉस्पिटल्स के लिए, या अलग-अलग सेक्टर में जो भी अलग-अलग कपड़े रहते हैं इसको प्रोवाइड करने का काम करते हैं। तो सेम बिजनेस इनका भी है। तो दो टाइप के बिजनेस है, एक है यहाँ पे जो पहला है ऑर्गेनिक एग्रो प्रोडक्ट्स का एक बिजनेस है, और जो दूसरा है टेक्सटाइल का बिजनेस है। तो बिजनेस भी दोनों भी शानदार है, आने वाले समय में कंपनी को अच्छा प्रॉफिट हो सकता है। अब देख लेते हैं एक्चुअल बोनस न्यूज़ के बारे में। तो जैसे कि कंपनी ने सेट किया है वन रेस टू वन का बोनस, यानी आप लोगों को मिलने वाला है एक शेयर के बदले एक एक्स्ट्रा शेयर। अगर आपने यहाँ पे बहुत सारे एक्स्ट्रा शेयर्स बाय करके रखे, फॉर द एग्जांपल आपके पास हंड्रेड शेयर है तो उसके बदले मिलेंगे और एक्स्ट्रा हंड्रेड शेयर, तो टोटल कुल मिला के हो जाएंगे टू हंड्रेड शेयर्स आपके यहाँ पे डीमैट अकाउंट पे। तो आप लोगों को पता रहेगा जब भी बोनस एक्स्ट्रा मिलता है प्राइस एडजस्ट हो जाते हैं एक्स बोनस डेट पे। तो जैसे कि इसका रिकॉर्ड डेट आप लोग चेक कर सकते हैं, इलेवेंथ जनवरी इसका रिकॉर्ड डेट है। अगर आपको बोनस का फ़ायदा उठाना है तो इलेवेंथ जनवरी से पहले दो बिजनेस डे माइनस करना है, जो भी डेट आएगा उस दिन, या फिर उससे पहले आप लोगों को स्टॉक को खरीदना पड़ेगा, तब जाके आप लोग यहाँ पे बोनस के लिए एप्लीकेबल हो सकते हैं।
तो लेकिन आप लोगों को पता रहेगा आपका इन्वेस्टमेंट उतना ही रहता है, सिर्फ नंबर ऑफ शेयर्स बढ़ते हैं। लेकिन इसका जो फ़ायदा होता है लॉन्ग टर्म के जर्नी में होता है। अगर कंपनी एक रुपये पर एक रुपये का भी डिविडेंड देती है तो सीधा आपके अकाउंट पे उतने अमाउंट का यहाँ पे डिविडेंड आ जाता है सेविंग अकाउंट पे। यही फ़ायदा होता है लॉन्ग टर्म की जर्नी में बोनस स्प्लिट का। शॉर्ट टर्म में बोनस स्प्लिट का फ़ायदा नहीं होगा, शॉर्ट टर्म में सिर्फ नंबर ऑफ शेयर्स बढ़ते हैं आपके डीमैट अकाउंट पे। नेक्स्ट जो पैरामीटर है वो है बहुत ही इंपॉर्टेंट, कंपनी की बैलेंस शीट। कंपनी के ऊपर कर्जा कितना है आप लोग चेक कर सकते हैं। कंपनी के ऊपर कर्जा है 28 करोड़ का 2023 के डेटा के हिसाब से। तो यहाँ पे कंपनी का मार्केट कैप लगभग साढ़े चार सौ करोड़ है, उस हिसाब से देखा जाए तो कर्जा कंट्रोल में ऐसा बोल सकते हैं। नेक्स्ट जो पैरामीटर है वो है कंपनी का नेट प्रॉफिट। तो नेट प्रॉफिट मतलब आप लोगों को पता रहेगा सब कुछ एक्सपेंसेस मतलब क्या, गवर्नमेंट को टैक्स, एम्प्लॉय की सैलरी, ट्रांसपोर्ट का खर्चा, जो छोटे मोटे खर्चे जैसे कि एम्प्लॉय की सैलरी, ये सब कुछ देने के हाथ बाद यहाँ पे कंपनी के हाथ में कितना पैसा बच रहा है उसको नेट प्रॉफिट कहा जाता है। तो पिछले तीन साल का डेटा है, 2021 में कंपनी को घाटा हुआ था 61 लाख का, 2022 में कंपनी प्रॉफिट में आ चुके हैं लगभग एक करोड़। 2023 में तो जो कंपनी का नेट प्रॉफिट है लगभग पाँच गुना बढ़ चुका है, साढ़े छः करोड़ के आसपास पहुंच चुका है। तो आप लोग चेक कर सकते हैं कंपनी का वाई टू वाई यानी ईयर टू ईयर जो परफॉर्मेंस है लगातार अच्छा होता ही जा रहा है। इसके वजह से स्टॉक में इतनी बड़ी मूवमेंट आ रही है, क्योंकि नेट प्रॉफिट बढ़ा तो हंड्रेड वन परसेंट जो फॉरेन इन्वेस्टर रहेंगे, डोमेस्टिक इन्वेस्टर रहेंगे, बड़े जो लोग रहते हैं ऐसे स्टॉक को बाय करने की कोशिश करते हैं और स्टॉक भागता है। ये तो हो गए सब कुछ अच्छे पॉइंट। तो रिस्क है, रिस्क ये है कि कंपनी का मार्केट कैप सिर्फ 404 करोड़ का, मतलब बहुत मतलब बहुत ही छोटी कंपनी है, माइक्रो कैप कैटेगरी में कंपनी आती है। ऐसे स्टॉक जब गिरते हैं तो आराम से 70-80 परसेंट गिर सकते हैं एक महीने के अंदर। लेकिन कुछ पॉजिटिव खबर आती है, कुछ अच्छी न्यूज़ आती है पॉजिटिव खबर, तो वापस से स्टॉक बाउंस बैक भी कर सकते हैं। आपके माइंड में होना बहुत ही ज़रूरी है। मतलब रिस्क और रिवॉर्ड का जो रेशियो है सेम है इस स्टॉक में। तो आपको करना क्या है, यहाँ पे अगर आपको इन्वेस्टमेंट करना है तो सबसे पहले आपकी फाइनेंशियल एडवाइस की सलाह लीजिए, उसके बाद खुद का स्टडी ज़रूर कीजिए, उसके बाद सीखने के लिए थोड़ा ही पैसा लगा के चल सकते हैं, क्योंकि ऐसे स्टॉक में रिस्क बहुत ही ज़्यादा रहते हैं। ये आपके माइंड में होना बहुत ही ज़रूरी है। ये तो था आज का वीडियो छोटे से कंपनी के लिए। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर सकते हैं और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर।